भगवान गनेश जी को दूप चड़ती है, दुर्वा चड़ती है, दुर्वा इस बात का दियो तक है कि जितना व्यक्ति बड़ा हो जाता है, उतनी ही जीवन में नम्रता और सरलता यदी हो, तो जीवन हरा भरा रहता है आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि भगवान गनेश को इकीस दुर्वा और इकीस मोदक, इकीस की गिंती में चड़ते हैं इकीस दुर्वा को इस प्रकार चड़ाना है, हम दस मंत्र भगवान गनपती के बोलेंगे जो वेदों में विधान किये गए हैं, शास्त्रों में विधान किये गए हैं दो दुर्वा में दस नाम बोलने प्रत्येक दो दुर्वा में ऐसे दस दस नाम वही के वही बोलते जाने हैं उच्चारण करते जाना है फिर से हम दो दुर्वा लेंगे और इन दस मंतरों का उच्चारण करेंगे अब जो 21 मूदक आप चढहेंगे उसमें से 5 मूदक भगवान गने शीए के आगे रखेंगे पांच मोदक ब्राम्हन को देंगे और बचे हुए मोदक आप और आपके परिवार के लोग प्रसाद स्वरूप में देंगे भगवान गणपती को तुलसी नहीं चड़ती दुर्वा ही चड़ती है